एक शहर में मोटू अपनी बीवी पतलू और अपनी माँ के साथ रहा करता था। एक दिन पतलू कहती है, सुनिए जी, आज मेरी बहन हमारे घर पे आने वाली है, वो यहाँ पे कुछ दिन रहेगी और इस शहर को घूम फिर के वापस चली जाएगी। इसके बाद मोटू कहता है, ठीक है ठीक है, साले साहिबा को आने दो यहाँ पर, मैं उसे अच्छे से इस शहर को घुमा दूँगा, इतना कहता है। इसके कुछ देर बाद वहाँ पे मोटू की साली आ जाती है। जब मोटू अपनी साली को देखता है तो वो सोचता है, ये तो पतलू जितनी ही सुंदर है, ये तो पतलू से ज़्यादा सुंदर है, मुझे ऐसा लग रहा है, लेकिन ये तो मेरी साली है, मेरी बीवी नहीं, मैं इस पर नज़र नहीं डाल सकता, इतना सोचता है। तभी उसकी साली मोटू के पास आती है और कहती है, जीजा जी कैसे हैं आप? तभी मोटू कहता है, मैं ठीक हूँ, तुम कैसी हो? तभी पतलू कहती है, सुनिए आप मेरी बहन को शहर घुमा कर लाइए, इतना कहती है। इसके बाद मोटू अपनी साली के साथ शहर घूमने के लिए चला जाता है और वो तभी अपनी साली को अच्छे से खाना पीना खिलाता है। तो मोटू की साली को मोटू से प्यार हो जाता है और वो मोटू से कहती है, सुनिए जीजा जी, आप मेरी बड़ी बहन के पति है, फिर भी मुझे आपसे प्यार हो गया है, क्या आप भी मुझसे प्यार करते हैं? तभी मोटू कहता है, ये तुम क्या करी हो, तुम्हारी बड़ी बहन मेरी बीवी है, अगर उसे मालूम पड़ा कि तुम मुझसे प्यार करती हो तो तुम्हारी बहन मुझे नहीं छोड़ेगी। तभी उसकी साली कहती है, जीजा जी आप फिक्र मत कीजिए, मैं दीदी को नहीं बताऊंगी कि मैं आपसे प्यार करती हूँ, ये रिश्ता हम दोनों के बीच में रहेगा, इतना कहती है। इसके बाद मोटू कहता है, ठीक है, मैं भी तुमसे प्यार करता हूँ, तुम भी मुझे बहुत ज़्यादा सुंदर लगती हो। इतना कहकर वे दोनों वहीं पे प्यार भरी बातें करना शुरू कर देते हैं और मोटू अपनी बीवी पतलू को धोखा देता है।